आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमें क्वेश्चन में कहा गया है what approximate value should come in place of question mark in the following question. 59.89% of 450 plus 39.96% of 600 and 500 minus 79.87% of 500 and 5500. हमसे ये कहा गया कि अप्रॉक्सी हमें बतानी है अप्रॉक्सीमेट वैल्यू कितनी होगी, ये जो हमें इक्वेशन दी हुई है। अप्रॉक्सीमेट मतलब कि हम इसको एक अप्रॉक्सीमेट कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले ये क्या लिखा हुआ, जो मेरा लिखा हुआ 59.89% ऑफ four fifty four hundred four thousand five hundred plus 39.96% of मतलब multiplication 6500 minus 79.87% multiplication 5500। ठीक है, इसको आगे हम अब सॉल्व करते हैं। तो 59.89 है, हम इसको लिख सकते हैं 60%। ठीक है, 60% मल्टीप्लिकेशन ऑफ 4500, ठीक है, प्लस 40% मल्टीप्लिकेशन ऑफ 6500 माइनस 80% मल्टीप्लिकेशन 5500। ठीक है, अब इसको परसेंटेज को हम हटाएंगे, 60 by hundred multiplication 4500 plus 40 by hundred multiplication 6500, ठीक है, minus 80 by hundred multiplication 5500। So ये double zero double zero cancel out, ये डबल जीरो ये डबल जीरो कैंसिल, ये डबल जीरो ये डबल जीरो कैंसिल। ठीक है, नेक्स्ट हम क्या करेंगे, अब हम नेक्स्ट इसको मल्टीप्लाई करेंगे, 6 को 60 इंटू फोर्टी फाइव मेरा बचा प्लस 40 इंटू सिक्सटी फाइव मेरा बचा माइनस एट्टी इंटू फिफ्टी फाइव मेरा बचा। ठीक है, तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थ्री कॉमन, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री ट्वेंटी सेवन। ठीक है, तो सत्ताईस सौ आ गया, प्लस फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, सिक्स फोर ज़ा twenty four, twenty six, minus eight five ज़ा फोर्टी, एट फाइव ज़ा फोर्टी, फोर्टी फोर, ये हो गया। इन दोनों को जब हम प्लस करेंगे तो मेरा आएगा सेवन सिक्स हो गया मेरा सात छः तेरह, दो दो चार एक पाँच, ठीक है, double zero minus four four double zero. इन दोनों को जब माइनस करेंगे तो मेरा आएगा 900। तो यानी कि मेरा ऑप्शन ए मेरा सही होगा, अप्रॉक्सीमेट वैल्यू मेरी 900 आएगी।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।